अस्सलाम वालेकुम viewers and welcome to Zaika Kanpuri. कैसे हैं आप सब? तो आज हम आपसे शेयर करेंगे चिकन हांडी की रेसिपी। चिकन को हमने हांडी में बनाया है, बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाया है, कोई भी तामझाम नहीं किया है, मगर हमारा चिकन बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हुआ है और इसकी जो पीसेज हैं एक एक बहुत सॉफ्ट हैं। हांडी में जब हमने बनाया है इस चिकन को तो जिस तरह से प्रेशर कुकर में गलाने से चिकन एकदम सॉफ्ट रहता है, बिल्कुल उसी तरह का चिकन इसमें सॉफ्ट है। तो फिर चलें बनाना शुरू करेंगे अपने देसी मसालों से इस चिकन को। और उससे पहले आप अगर हमारे चैनल पर नए आए हों तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल बटन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलें फिर रेसिपी स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हमने एक बड़ा चम्मच होल धनिया ले लिया है, यानी कि खड़ी धनिया। 3 टुकड़े हमने दालचीनी के ले लिए हैं, 3 लवंग ले लिया है, 3 छोटी इलायची ले ली है और 3 ही हमने जावित्री के टुकड़े ले लिए हैं। 2 बड़ी इलायची ले ली हैं हमने, 7-8 हमने काली मिर्ची ले ली हैं, आधा चम्मच सौंफ ले लिया है, 1 चम्मच ज़ीरा ले लिया है। अब जो हमको भून करके ग्राइंड करना है उन मसालों को हम देखें आप अलग कर रहे हैं। हमने सिर्फ दालचीनी और बड़ी इलायची ले लिया है भूनने वाले मसालों में, बाकी हम सब मसालों का तड़का देंगे। तो ये देखें आप, और हमने 2 छोटी इलायची भी ले ली है। तो ये देखिए फ्लेम लो है, इतनी लो है कि हम आराम से हाथ से मसाले को इधर उधर कर ले रहे हैं। लो फ्लेम पर बहुत ही अच्छी भुनाई हो जाती है और खुशबू बहुत ही अच्छी निखर कर आ रही है। तो इसे हम लो फ्लेम पर भुनने देंगे। अब हमने यहाँ पर 4 मीडियम साइज़ के रफली प्याज एकदम चॉप करके रख लिए हैं, बिल्कुल रफली आप देख लें। इसको हमने बिल्कुल भी बारीक नहीं काटा है क्योंकि हमें इसका पेस्ट तैयार करना है। तो मसाले अच्छे से भुन चुके हैं। अब हम इन मसालों को निकाल कर रख लेंगे एक प्लेट में ठंडा होने के लिए। बाकी जितने भी खड़े गरम मसाले हमने आपको दिखाएंगे उससे हम तड़का देंगे। 3 बड़े चम्मच हमने सरसों का तेल गरम होने के लिए रख दिया था। बहुत अच्छे से तेल गरम हो गया है। हाई फ्लेम पर हमने तेल को गरम किया है। अब हम इसमें प्याज डाल देंगे फ्राई होने के लिए, जो हमने आपको दिखाया था रफली चॉप किया हुआ प्याज। प्याज को हम ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। जब ये क्रिस्पी हो जाएगा बिल्कुल, तब हम इसे तेल से बाहर निकाल लेंगे। और फ्लेम को हमने हाई रखा है ताकि हमारा प्याज जल्दी जल्दी फ्राई हो जाए। लो फ्लेम पर प्याज अच्छे से नहीं फ्राई हो पाता है, तेल पी जाता है और सॉफ्ट हो जाता है। हाई फ्लेम पर बहुत ही क्रिस्पी फ्राई हो जाता है। तो देखिए हमने सारा प्याज डाल दिया है इस तेल में और इसे हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। प्याज बहुत अच्छे से फ्राई होने लग गया है। इसका कलर भी देखें नीचे से चेंज होने लग गया है। तो हम नीचे से भी चम्मच को चलाते रहेंगे ताकि हमारा प्याज नीचे से जल ना जाए। तो ये देखें पूरा प्याज बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब हम यहाँ पर गैस स्टोव को बंद कर देंगे क्योंकि अगर हम फ्लेम लो करेंगे तो थोड़ा थोड़ा प्याज निकालेंगे तब तक कि नीचे का प्याज बिल्कुल जल चुका होगा। इसलिए हम पहले गैस स्टोव को बंद कर देंगे, उसके बाद हम प्याज निकालना शुरू करेंगे। तो अब देखें हमने यहाँ पर खड़े मसाले डाल दिए हैं जो हमने मसाले आपको दिखाए थे, और इन मसालों को अच्छे से भुन जाने देंगे। और अब हमें इसमें ऐड कर देना है वॉश किया हुआ चिकन। तो यहाँ पर हमने 1 किलो चिकन ले लिया है और इस चिकन को हम गरम-गरम तेल में ऐड कर देंगे।
जब तक कि चिकन का कलर चेंज नहीं हो जाएगा जब तक कि हम इसे अच्छे से भूनते जाएंगे, क्योंकि जो चिकन की भुनाई है वो मेन होती है। 2 तेज़पात हमने साथ ही साथ ऐड कर दिए। अब चिकन को हम इतनी देर भूनेंगे कि इसका कलर चेंज हो जाए। ये देखें आप, इसका कलर चेंज होने लग गया है। वाइट कलर से ये किस कलर में आ गया है आप देख लें। यहाँ पर हमने अदरक लहसुन का पेस्ट 2 चम्मच रखा है तैयार।
अब
हमने अपने जार में डाल दिए हैं भुने हुए मसाले जो हमने तवे पर भुना था और फ्राई किया हुआ प्याज। इन मसालों को हम 3 बड़े चम्मच दही के साथ अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। आप चाहें तो दही ना डालें, पानी भी डाल सकते हैं। पानी डालकर ग्राइंड कर लें।
अब हमने आधा चम्मच हल्दी और 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है भुने हुए चिकन में। चिकन हमारा बहुत अच्छे से भुन चुका था, कलर चेंज कर चुका था, तब हमने इसमें दूसरे मसाले ऐड कर दिए जैसे कि हल्दी और मिर्च। अब हम यहाँ पर अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे। हल्दी और मिर्च हमने पहले ऐड कर दिया ताकि इसका कलर अच्छा आ जाए। अदरक लहसुन का पेस्ट भी ऐड कर दिया है और इसे हम खूब अच्छे से भून लेंगे। अब 4 से 5 मिनट हम अदरक लहसुन ऐड करने के बाद भून लेंगे चिकन को, ताकि इसकी स्मेल जो है वो चली जाए। वैसे तो हमने तेल में बहुत अच्छे से चिकन को फ्राई कर लिया है, उससे भी पूरी स्मेल चली जाती है।
चिकन में खड़े मसालों के साथ हमें गोश्त को फ्राई करना बहुत ज़रूरी होता है,
चिकन हो या फिर मटन हो। तो सभी चीज़ें अच्छे से फ्राई हो गई हैं। अब हम इसमें वो पेस्ट ऐड कर देंगे जो हमने अपने मिक्सर जार में तैयार किया था, खड़े मसाले का और तले हुए प्याज का। इन मसालों को ऐड करने के बाद हम और अच्छे से फ्राई कर लेंगे 5 से 6 मिनट के लिए। बहुत से लोग क्या करते हैं कि प्याज अलग बर्तन में फ्राई कर लेते हैं, चिकन को भी अलग बर्तन में भून लेते हैं, सिर्फ हांडी में दम दे देते हैं चिकन को। तो वो क्या मतलब है, उसका जायका नहीं आएगा खुलकर, तो फिर हांडी चिकन कैसा हुआ। लेकिन हमने पूरी हांडी चिकन अपनी हांडी में ही तैयार किया है, क्योंकि जो ये मिट्टी का बर्तन है इसका सौंधापन आएगा जब हम फ्राई करेंगे, पूरी कुकिंग करेंगे तभी तो आएगा हमारी रेसिपी में। इसलिए ज़रूर से ज़रूर इस तरह से बनाएं। बस आपकी हांडी मजबूत होनी चाहिए, ऐसी नहीं होनी चाहिए कि आप आंच में रखें वो टूट जाए। जार वाला मसाला हमने इसमें डाला था तो उसी में हमने आधा कप पानी ऐड कर दिया था और फिर से इसी हांडी में पलट दिया है अपने जार को खंगालते हुए, ताकि मसाला भी वेस्ट ना हो और हमारे जो चिकन है वो तले से लगे ना। अब हमें यहाँ पर आधा चम्मच नमक डाल देना है और यहाँ पर टेस्ट ले लें, जो अगर आपको नमक कम लगे, मिर्च कम लगे तो आप ऐड कर सकते हैं। नमक को ऐड करने के बाद हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे और उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे जितना हमें चाहिए हो।
लेकिन पहले हम इन मसालों की अच्छे से भुनाई कर लेंगे जो भी हमने ऐड किए हैं। ये देखें तेल ऊपर आ गया है, मसालों की भुनाई बहुत अच्छे से हो चुकी है। अब हम इसमें 1 ग्लास पानी ऐड कर देंगे ताकि थोड़ा सा ये कुकिंग में पानी जलेगा और थोड़ा सा हमारा सालन बनने में पानी लगेगा। ढकना लगा के 10 मिनट पका लिया था हमने। अब हमने ढकना हटाकर चेक कर लिया है। देखें कितनी ज़बरदस्त हमारी चिकन हांडी बनकर तैयार हुई है। ऊपर से हम ऐड कर देंगे हरा धनिया और फिर हम अपने स्पून को इस तरह से चला लेंगे। आप चाहें तो इसमें कसूरी मेथी ऐड कर सकते हैं, लेकिन हमें इस हांडी चिकन में कसूरी मेथी का टेस्ट नहीं पसंद आता, इसलिए हमने नहीं ऐड किया है। तो कैसी लगी आपको ये रेसिपी कमेंट ज़रूर कीजिएगा, बताइएगा ज़रूर। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को फैमिली और फ्रेंड में ज़रूर शेयर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।